सुविचार हम जब भी पढ़ते हैं, जीवन में एक नई उर्जा का संचार होता है और हर वो काम जो हमें मुश्किल लगता है, वो आसान हो जाता है ये सुविचार महान लोगों के द्वारा बोले गए हैं इन सुविचार से आपके जीवन में अगर कोई मुश्किल आती है तो इन सुविचार से आप सही दिसा में सोच सकते हैं तो चलिए देखते हैं आज की सुविचार कौन-कौन से है हमें अक्षर महसूस होता है कि दूसरों का जीवन अच्छा है लेकिन हम भूल जाते हैं कि उनके लिए हम भी दूसरे ही है जिन्दगी सडक की तरह है यह कभी भी सीधी नहीं होती कुछ दूर बाद मोड अवश्य आता है इसलिए धहरे के साथ चलते रहिए आपकी जिन्दगी का सुख़द मोड आपका इंतजार कर रहा है मुस्कुरा कर चलते रहिए किसी में कोई कमी दिखाई दे तो उससे बात करें मगर हर किसी में कमी दिखाई दे तो खुद से बात करें हस्ते हुए चेहरों का अर्थ ये नहीं है कि इनके जीवन में दुखों की गेर हाजरी है बलकि इनके अंदर परिस्थितियों को समालने की चमता है सही फैसला लेना काबिलियत नहीं है बलकि फैसला लेकर उसे सही साबित करना काबिलियत है समुद्र को घमन था कि वह पूरी दुनिया को डुबा सकता है इतने में एक तेल की भूंद आई और उस पर तैर कर निकल गई इसका मतलब यह हुआ कि अपने आप पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए शेर को सवा शेर मिल ही जाता है I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक शेर कमेंट जरूर कीजिए थाइंक यू सो मच पर वाचिंग और कीप वाचिंग